Hello students, welcome to my channel. तो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं banking of roads, जो हमारा प्लस वन का यूनिट थर्ड का टॉपिक है। तो banking of roads, बैंकिंग का मतलब क्या होता है? बैंकिंग का एक्चुअली मतलब होता है कि हम किसी चीज़ के साथ कोई एंगल बना लें, किसी चीज़ के ऊपर बैंक हो जाएं। जैसे कि सपोज़ ये हमारी नॉर्मल रोड है, ठीक है। अगर हम इस रोड को थोड़ा सा बैंक कर दें, किसी एंगल पे डाइवर्ट कर दें, तो क्या होता है, वो रोड टेढ़ी हो जाती है थोड़ी सी। जैसे कि हमारी ये सर्कुलर रोड है यहाँ पर, ठीक है। अब ये जो कर्व है, यहाँ पर क्या होगा, लेवल कैसे होना चाहिए था रोड का, ऐसे बिल्कुल। बट हमने क्या किया, अंदर की साइड तो रोड को रखा नीचे और बाहर की साइड से थोड़ा सा अप कर दिया एट एन एंगल थीटा। ऐसी रोड्स को बोलते हैं बैंकिंग। तो ऐसी रोड्स को बोलते हैं बैंकिंग। अब हम बैंक क्यों करते हैं रोड को और इसकी ज़रूरत क्यों आ पड़ी? तो इसके लिए हमें ये निकालना पड़ेगा कि अगर हम रोड को बैंक कर देते हैं, उसे किसी एंगल पे रेज कर देते हैं बाहर की तरफ, तो उसकी वजह से हमारी जो वेलोसिटी है मैक्सिमम कितनी जा सकती है। सो, जो मैक्सिमम वेलोसिटी जा पाएगी उसी के अकॉर्डिंग हम बता पाएंगे कि हम बैंक करना ठीक है या नहीं। सो, सबसे पहले हम क्या करेंगे, कंसीडर कर लेते हैं कि हमारे पास एक रोड है जो इस तरह से कर्व्ड है, उसमें जो ओ बी है ये एक प्लेन रोड होगी, लेवल, बिल्कुल लेवल रोड जो जिस पे हम नॉर्मली चलते हैं। अब क्या किया, इसी रोड को एंगल थीटा पे बैंक करवा दिया, रेज करवा दिया। सपोज इसके ऊपर एक कार है, ओके। तो अब जो ये कार है इसके ऊपर कौन-कौन से टाइप की फोर्स लगेगी वो हमें बताना है। जैसे लास्ट वीडियो में किया था हमने, फोर्सेस निकाली थी, तो वहाँ पर भी तीन फोर्सेस लग रही थी, वेट, रिएक्शन फोर्स और फोर्स ऑफ फ्रिक्शन। तो अब हमें ये देखना है कि इन तीनों फोर्सेस की डायरेक्शन क्या होगी। हमें पता है जो वेट है किसी भी ऑब्जेक्ट का, वो सेंटर से कहाँ की तरफ लगता है, हमेशा वर्टिकली डाउनवर्ड। तो ये क्या हो गया हमारा वेट। रिएक्शन फोर्स जो होगी वो इस डायरेक्शन में जाएगी। क्यों? लास्ट टाइम तो हमने इस डायरेक्शन में ली थी, इस बार क्यों? देखो जो भी रोड होती है ना, उसके 90 डिग्री पे रिएक्शन जाती है हमेशा। मतलब जो ऑब्जेक्ट है ना, ऑब्जेक्ट ऐसे है तो इसके 90 डिग्री पे ऐसे चली जाएगी रिएक्शन फोर्स। अगर ऑब्जेक्ट ऐसे पड़ा है तो इसका 90 डिग्री ये चला जाएगा, तो रिएक्शन यहाँ जाएगी। तो कार के हिसाब से हम रिएक्शन फोर्स लेंगे और ये आ जाएगी reaction. And third, third force कौन सी है हमारी? Frictional force, force of friction. ये कहाँ लगेगी? टायर्स और रोड के बीच में, यहाँ पर, यानी ओ ए लाइन पर। बट डायरेक्शन क्या होगी इसकी? डायरेक्शन होगी जहाँ पर कर्व है, जिस डायरेक्शन में, यानी कि इस डायरेक्शन में, यानी ऐसे एफ। अब क्या होगा, हमने तीनों फोर्सेस निकाल ली, डायरेक्शन भी हमें पता चल गई, बट ये तीनों फोर्सेस का कंक्लूजन भी तो निकालना पड़ेगा। अब ऐसा तो है नहीं हम तीनों फोर्सेस को सेपरेट पढ़ेंगे, हमें कंबाइन एक मोशन में लेके आना पड़ेगा इन्हें कि एक कार के ऊपर तीनों फोर्सेस की वजह से इफेक्ट क्या हो रहा है। तो हम क्या करेंगे, ऐसे केसेस में एक्स और वाई एक्सिस ड्रॉ कर लो, ठीक है, एक्स वाई एक्सिस ड्रॉ कर ली। अब इसमें देखो एम जी लग रही है इस तरफ, ठीक है, आर लग रहा है इस तरफ और एफ है इस तरफ। तो हम क्या करेंगे, आर को और एफ को रिजॉल्व कर देंगे रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स में। कैसे रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स का मतलब ऐसे दो कंपोनेंट्स जिनके बीच में एंगल जो हो वो हो 90 डिग्री, यानी कि आर कौन से प्लेन में है, इस वाले में, इस वाले क्वाड्रेंट में है, तो यानी एक कंपोनेंट यहाँ आएगा, एक कंपोनेंट यहाँ। एफ किसमें है, इस वाले क्वाड्रेंट में, यानी एक कंपोनेंट यहाँ आएगा, एक कंपोनेंट यहाँ। तो नेक्स्ट फिगर जो बनवाऊंगी उसके हिसाब से कंपोनेंट्स देखना आप। एक और चीज़, ये एंगल थीटा था, इसकी वजह से ही एंगल्स आएंगे। अब इस फिगर में देखो, अब हमने क्या ले लिया, हमने उसी तरह कंसिडर कर लिया कि ये हमारी प्लेन है, ये एंगल बना हुआ है थीटा यहाँ पर। तो एफ जो है, एम जी है वो नीचे लगी हुई है, आर इस डायरेक्शन में और एफ इस डायरेक्शन में। क्लियर? अगर आप चाहो तो यहाँ भी बना सकते हो, ये एक्स एक्सिस होगी आपकी और ये वाई एक्सिस, इस तरह डॉटेड बना लेना, आपको थोड़ा हिसाब आ जाएगा। फिर अब हमने जो देखा ये वाला और ये वाला एंगल क्या हो जाएगा, थीटा, बाय, अ, कॉरस्पॉन्डिंग एंगल की तरफ से आ जाएगा ये थीटा। तो अब अगर ये एंगल थीटा है तो आर का कंपोनेंट दो स्प्लिट होंगे, कोस थीटा और साइन थीटा। यहाँ जो कोस वाला कंपोनेंट आएगा, यहाँ साइन वाला। अब जो ये एफ है, ये एंगल भी थीटा हो गया इसका और ये वाला एंगल भी थीटा हो जाएगा बाय अल्टरनेटिंग एंगल्स। तो जो थीटा के साथ वाला कंपोनेंट होता है वो क्या होता है, कोस थीटा। तो ये क्या आ जाएगा, एफ कोस थीटा, ये क्या आ जाएगा, एफ साइन थीटा। यहाँ तक समझना बहुत ज़रूरी है, उसके बाद तो जस्ट कैलकुलेशंस हैं, कैलकुलेशंस करना आसान है। ये वाला जो प्रॉपर ये जो डायग्राम है ना, ये समझ में आ गया तो सब आ गया। इसके लिए क्या करना, ये एक्स एक्सिस कंसिडर कर लेना और ये वाई एक्सिस। इससे क्या होगा, इजी हो जाएगा आपको, अ, सेपरेट करनी चीज़ें। अब नेक्स्ट चलते हैं। यहाँ तक हमने सिर्फ फोर्सेस को रिजॉल्व किया है, मैंने लिखा भी होगा सारा, आप चाहो तो यहाँ से देख सकते हो कि कैसे थ्री फोर्सेस थी, वेट, फिर नॉर्मल रिएक्शन, फिर फ्रिक्शन। फिर आर को रिजॉल्व किया दो कंपोनेंट में, फिर एफ को रिजॉल्व किया दो कंपोनेंट में। यहाँ तक का ये प्रोसीजर था। हमने रिजॉल्व क्यों किया? क्योंकि आर और एफ हमारे ना एक्स एक्सिस में था ना वाई एक्सिस में, तो हमें फोर्सेस उस डायरेक्शंस में लानी पड़ती हैं। अब there is no acceleration along vertical direction. अब वर्टिकल डायरेक्शन में कोई एक्सेलरेशन नहीं है, मतलब हमारी कार उड़ थोड़ी रही है, वो ज़मीन पे ही है। इसका मतलब उसकी जो ऊपर फोर्स लग रही है और जो नीचे फोर्स लग रही है वो इक्वल है। जो ये कार है इसके ऊपर और नीचे जो फोर्सेस लग रही हैं वो इक्वल होंगी, तभी ये इसमें कोई मूवमेंट नहीं है। तो हमारी वर्टिकल डायरेक्शन में डायग्राम देखो, ऊपर की तरफ कौन सी फोर्स है, आर कोस थीटा, नीचे की तरफ दो फोर्सेस हैं, एफ साइन थीटा और एम जी, इन दोनों को ऐड कर दो। तो हमारी फर्स्ट इक्वेशन बन गई M G plus F sine theta is equal to R cos theta, ठीक है। सेकंड, आपने जो अब लास्ट टॉपिक किया था उसमें पता है हमें कि जो हमारी फोर्स ऑफ फ्रिक्शन, सॉरी, जो हमारी सेंट्रीपिटल फोर्स है वो हॉरिजॉन्टल फोर्सेस की वजह से आती है, जो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में लग रही हैं। पहले सिर्फ एक एफ लग रही थी लास्ट वाले टॉपिक में, बट यहाँ पर क्या हो रहा है, हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में ज़्यादा फोर्सेस हैं। डायग्राम देखो, अब हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में दो फोर्सेस हैं, आर साइन थीटा और एफ कोस थीटा। ये दोनों किसके इक्वल होनी चाहिए, हमारी सेंट्रीपिटल फोर्स के। तो हमारी सेकंड इक्वेशन आ गई R sine theta plus F cos theta is equal to M V square by R, ठीक है। ध्यान रखना दो ही इक्वेशंस बनेंगी, एक वर्टिकल को कंपेयर करके, एक हॉरिजॉन्टल को कंपेयर करके। नेक्स्ट, अब हमें पता है हमारा जो एफ है, एफ क्या है, एफ जो होता है उसका फॉर्मूला होता है म्यू आर, बट जो ये फोर्स ऑफ फ्रिक्शन है वो म्यू एस आर से के इक्वल होगी या उससे कम लगेगी, इससे ज़्यादा तो हो नहीं सकती। अगर हमें मैक्सिमम वेलोसिटी चाहिए तो हम मैक्सिमम फोर्स कंसिडर करेंगे, एंड मैक्सिमम फोर्स क्या होगी हमारी, म्यू एस आर। हम इसको कंसिडर कर लेते हैं और इसको इक्वेशन फर्स्ट और सेकंड में पुट करवा देंगे। जस्ट कैलकुलेशंस हैं, अब अब समझने वाला कुछ नहीं है। हमने फर्स्ट इक्वेशन में पुट करवाया यहाँ पर R cos theta M G plus, यहाँ एफ था यहाँ पुट करवा दिया mu S R sine theta. R को एक साइड ले लिया, आर को कॉमन निकाल दिया, ये इक्वेशन फोर बन गई। नेक्स्ट जो इक्वेशन सेकंड थी हमारी, इसमें एफ की जगह म्यू एस आर पुट करवा देंगे तो हमारे पास ये इक्वेशन बन जाएगी। यहाँ से भी आर कॉमन आ गया। अब क्या करेंगे, इक्वेशन फाइव को इक्वेशन फोर से डिवाइड कर दो।
ठीक है, आर से आर कैंसिल, एम से एम कैंसिल। इसमें मैं, मुझे कैसे पता चला फाइव ऊपर आएगा फोर नीचे, कैसे भी कर लो, लास्ट में हमें वी निकालना है। ठीक है, अब यहाँ पर वी स्क्वायर की इक्वेशन क्या बन गई, R G bracket sine theta plus mu S cos theta by cos theta minus mu S sine theta. अब ये इक्वेशन याद करनी मुश्किल हो जाएगी, तो हम क्या करेंगे, पूरी पूरी की पूरी इक्वेशन में से ऊपर और नीचे कॉस थीटा को कॉमन ले लेंगे। ठीक है, अब अगर मैं इसमें से कॉस थीटा कॉमन लूँगी, कॉस थीटा कॉमन कैसे लेंगे, यहाँ से कॉस थीटा से मल्टीप्लाई, कॉस थीटा से डिवाइड, ये तो बाहर आ गया कॉमन में, अंदर क्या बच गया, sine theta by cos theta, और ये क्या होता है टेंजेंट थीटा। तो हमारे पास अंदर क्या बच गया, tangent theta plus mu S by one minus mu S tangent theta. और ये वी स्क्वायर की वैल्यू है, हमें किसकी वैल्यू चाहिए, वी की, तो वी की वैल्यू आ जाएगी ये। This is the final value of maximum velocity of the vehicle on a banked road. अगर कोई रोड किसी एंगल पे रेज्ड है तो वहाँ पर मैक्सिमम जो वेलोसिटी होगी किसी व्हीकल के चलने की वो ये होगी। ठीक है, दिस इज़ योर टॉपिक, यहाँ तक आपको डिराइव करना था। अब क्वेश्चंस आते हैं कि हमें इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी, हमने रोड को सीधी क्यों नहीं रहने दिया, उसे रेज क्यों किया ऊपर की तरफ। इसके लिए कुछ स्पेशल पॉइंट्स डिस्कस करते हैं। स्पेशल, जैसे स्पेशल केसेस कहते थे ना आप लोग, वैसे ही पॉइंट्स लगा लो, कोई फ़र्क नहीं है। तो इसमें फर्स्ट पॉइंट ये है कि जो हमने लास्ट टॉपिक में स्पीड निकाली थी, वेलोसिटी निकाली थी, वो और जो अब स्पीड वेलोसिटी निकाली है, उन दोनों को अगर हम कंपेयर करें, अब वाली स्पीड मैक्सिमम है, ज़्यादा है। अगर सपोज़ बिना बैंक की हुई लेवल रोड पे अगर मैं चलूँ, सपोज़ मैं 40 किलोमीटर पर आवर पे चल सकती हूँ, तो अब मैं 50 पे चल पा रही थी, तो दैट मीन्स हम मैक्सिमम स्पीड को सेफ स्पीड बढ़ा पा रहे हैं अब। इस वजह से रोड को बैंक करना ज़रूरी है। ठीक है, सेकेंड पॉइंट, अगर हम सपोज करें कि रोड हमारी स्मूथ है, उस पर कोई फ्रिक्शन ही नहीं है, मतलब प्रैक्टिकली इम्पॉसिबल चीज़ है ये, क्योंकि हर चीज़ में फ्रिक्शन होता ही होता है, बट सपोज करो वो रोड स्मूथ है, दैट मीन्स उसका कॉफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन हो जाएगा ज़ीरो। और जो हमारी ऊपर इक्वेशन आई है लास्ट इक्वेशन फाइनल, उसमें अगर हम म्यू एस को ज़ीरो पुट कर दें तो हमारे पास बचेगा ये v is equal to R G tangent theta one by two. इसको कंसिडर करके चलना क्योंकि ये न्यूमेरिकल में यूज़ हो जाता है कभी कभी। नेक्स्ट, अगर हमें किसी बैंक्ड रोड पे अपनी कार कोई व्हीकल पार्क करना है तो उसके लिए क्या ज़रूरी होना चाहिए, जो टेंजेंट थीटा की वैल्यू है वो less than coefficient of friction होनी चाहिए। ओके, या उसके इक्वल भी हो सकती है, no problem at all. Next, Banking of road is essential. Why banking of road is essential? जो मैं स्टार्टिंग से क्वेश्चन बोल रही हूँ कि banking of road essential क्यों है, हम क्यों करते हैं ऐसा, हम क्या सीधी रोड पे चल नहीं सकते क्या, अपना व्हीकल चला नहीं सकते? ऐसा इसलिए होता है, स्पेशली ये उन एरियाज़ में होता है जो आ, हमारे हिली एरियाज़ होते हैं। वहाँ क्यों होता है? एक तो वहाँ की सॉइल और दूसरा वहाँ जो वेदर है वो फ्रिक्वेंट चेंज हो सकता है। सपोज़ वहाँ पे स्नोफॉल होगी या रेन होगी, रेन से क्या होगा, वहाँ की जो मिट्टी है ना, जो सॉइल है, वो बहुत ही ज़्यादा उस ग्रीसी होती है, स्लाइडी होती है। जैसे ही वो रोड पे आई वो स्लिपरी बना देती है रोड को बहुत ज़्यादा, और व्हीकल स्किड होना स्टार्ट हो जाते हैं, स्लिप होना स्टार्ट हो जाते हैं। तो ऐसी रोड्स को सेफ़ बनाना ज़रूरी है। तो हम क्या करते हैं ऐसी रोड्स के लिए, जो पहाड़ के बाहर वाला हिस्सा होता है ना, जो खाई वाला हिस्सा होता है, उसको थोड़ा सा ऊंचा बनाते हैं as compare to inner side. इससे क्या होता है, जब रोड ड्राई थी तब तो कोई दिक्कत नहीं थी, फ्रिक्शन जो था वो प्रॉपर सेंट्रीपिटल फोर्स प्रोवाइड कर रहा था चलने के लिए। बट जैसे ही रोड वेट हो गई, वेट होने से क्या होगा, उसका फ्रिक्शन कम हो जाएगी। फ्रिक्शन कम होते ही क्या होगा, उसे प्रॉपर स्पीड नहीं मिल पाएगी जिससे वो चले। तो क्या होगा, जो वो banking of road जो थीटा है वो उसे एक असेंशियल स्पीड प्रोवाइड कर देगा जिसकी वजह से वो स्किड ना हो। आपने पढ़ा ही है क्योंकि जैसे ही हम बाहर की तरफ हमारी रोड को रेज कर देते हैं तो क्या होता है, उसे उससे उसकी सेफ स्पीड या मैक्सिमम वेलोसिटी बढ़ जाती है, और मैक्सिमम वेलोसिटी बढ़ते ही हम ईजीली अपने व्हीकल को वहाँ मूव करवा सकते हैं। ये सिर्फ रोड्स के बारे में नहीं है, ये है हर चीज़ के बारे में। हम रेलवे ट्रैक्स, हाईवेज, सब कुछ banking of road को ध्यान में रख के ही बनते हैं, ताकि हमारी जो रोड्स, जो व्हीकल्स हैं उनके ऊपर वो स्किड ना हो, स्लाइड ना हो जाए, ऐसे ही फिसलते हुए चलें, तो इससे एक्सीडेंट होने के खतरा ज़्यादा होता है, इसलिए। Okay, so this is all for today. आज हम इस टॉपिक को यही छोड़ते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है जो मैं करवाऊंगी बेंडिंग ऑफ साइक्लिस्ट, कि साइक्लिस्ट बेंड होके क्यों चलते हैं। ये तीनों ही topic, last video, this one and जो आगे करवाऊंगी, तीनों ही टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट हैं और ये फाइव मार्क्स के लिए कंसिडर होते हैं, चाहे आपका पेपर स्कूल में बने, चाहे आपका पेपर बोर्ड की तरफ से आए। बिकॉज कुछ स्टेट बोर्ड में प्लस वन का पेपर बाहर से आता है, as like Haryana board, but C B S E में स्कूल कंडक्ट करवा देता है paper. So it doesn't matter कि आपका पेपर स्कूल में बन रहा है या बोर्ड से आ रहा है, कहाँ से भी आ रहा है, इन तीनों टॉपिक में से एक टॉपिक डेफिनेट फाइव मार्क्स का आता ही आता है। सो, और इसमें न्यूमेरिकल भी आते हैं। सो मेक श्योर आपका ये टॉपिक क्लियर हो। ओके, एंड प्लीज़ अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है लाइक करना, एंड अगर आप चैनल पे नए हो तो please subscribe the channel. Thank you.